कुलदीप बिश्नोई का तो मेरा बड़ा तजर्बा है। उनके पिता चौधरी भजन लाल जी कहता हूँ मैं बड़ा ट्रस्टेड, विश्वास पात्र आदमी रहा हूँ। चौधरी भजन लाल तो एक बड़े सरल, सादे और सबको साथ लेके चलने वाले लीडर थे। भव्य बिश्नोई और कुलदीप पांच बार चंद्रमोहन भी पंचकुला से एमएलए रहा, वो चौधरी भजन लाल जी की बदौलत, उन्हीं की पॉपुलैरिटी की वजह से। रही कुलदीप बिश्नोई की, जब कांग्रेस की 40 सीट आई थी और हजका में, मैं हजका में था, हरियाणा जनहित कांग्रेस में 6 सीट आई थी हरियाणा जनहित कांग्रेस की, और कुलदीप बिश्नोई लीडर था। अगर उससे पहले की हिस्ट्री देखो तो कुलदीप बिश्नोई का इतना भारी ओरा हो गया था और जो और भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस हो गया था। उस वक्त का भी मुझे याद है कि भारतीय जनता पार्टी ने कुलदीप बिश्नोई को यह कहा था कि आप 20 से 25 टिकटें ले जाइए और अगर आपके 10-12 भी एमएलए बन के आ गए तो आप चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, बैलेंस आपके पास होगा। लेकिन उस वक्त इसने इस जिद पे अड़ा रहा कि मुझे 5 भी टिकट नहीं चाहिए, मुझे तो, मेरे लिए तो आपको चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट डिक्लेयर करना पड़ेगा। उस वक्त बीजेपी की पॉलिसी नहीं थी, उन्होंने इसको चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किया, अलायंस टूटा और क्या हालत हुई आपने देखी। मैं इसको पॉलिटिकल आदमी नहीं मानता, he is a businessman, he is not a political person. One. उसके बाद 6 एमएलए बना के ले आया। मुझे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मेरे को कहा कि आप कुलदीप बिश्नोई से बात करिए, हमें एमएलए की जरूरत है, पुराने कांग्रेसी हैं, विचारधारा एक है। मैंने ही कुलदीप बिश्नोई से बात करी और उस वक्त बात क्या हुई मैं उन चीज़ों को डिटेल में नहीं जाना चाहता कि ये अकेला रह गया और 5 एमएलए, जिसमें धर्म सिंह छोकर, जिसमें विनोद भयाना, जिसमें सतपाल सांगवान, जिसमें जिले राम, ये ओम प्रकाश जी जैन, ये सारे मैं ही लेके आया था। उस वक्त भी अगर ये सही मायने में काम उस दिशा में करता जो इसको ऑफर दी गई थी, इसको डिप्टी चीफ मिनिस्टर की ऑफर दी गई थी, इसको कोई भी महकमा लेने की ऑफर दी गई थी, लेकिन ही did not agree. तो इसलिए मैं इसको पॉलिटिकल आदमी नहीं मानता। और अगर बीजेपी का कोई पैमाना देखना चाहते हो तो ये दो आदमी हैं।
कुलदीप बिश्नोई एक और चौधरी बरिंदर सिंह दो, ये कांग्रेस के कद्दावर लीडर थे और ये बीजेपी के जाने के बाद इनकी क्या दशा हुई है, इनकी तो फोटो लेके पूरे देश में घुमानी चाहिए और एक डॉक्यूमेंट्री बननी चाहिए कि बीजेपी यूज करती है और थ्रो करती है। बीजेपी कभी भी किसी को, जो बाहर से आया हुआ आदमी हो, आज धर्मवीर की क्या पोजीशन थी, मेंबर पार्लियामेंट था, क्या पोजीशन थी अरविंद शर्मा की रोहतक के अंदर, क्या पोजीशन थी रमेश कौशिक की सोनीपत के अंदर। BJP uses the man and throw it, ये उनका एक फार्मूला है। अब कृष्ण मूर्ति जी गए हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे मित्र हैं, मैं उनको गुड विशेष भी देता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त फाइटर मेरे साथ रहा है, लेकिन मैं उनको यही सलाह देता रहा कि बीजेपी मान सम्मान आपको वो नहीं देगी जो कांग्रेस में है। वो कहते हैं ना, पड़ा पत्थर भारी होता है, इन्होंने अपनी बेकदरी आप करवाई है, मैं इसके अलावा कुछ भी नहीं कहना चाहता। जो जो मनोहर लाल खट्टर ने हिसार में जाके चौधरी भजन लाल जी के खिलाफ जो एक ऐसी टिप्पणी की है, अगर मैं होता ना, मेरे पिता के मुतल्लिक कोई ऐसे कमेंट्स कसे, मैं वहीं से उठ के आ जाता और इतना विरोध करता, मैं जिंदगी में बात ना करता। अब वो गए हैं, पहले मनोहर लाल खट्टर वो आए हैं, अब नायब सिंह सैनी गए हैं चीफ मिनिस्टर, और बाप बेटा दोनों ऐसे मिल रहे हैं जैसे कि बिछड़े हुए कोई आदमी मिले हों, और फिर बाहर आते ही ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, हम एक हैं और एक होके लड़ाई लड़ेंगे। ये तो भाई लोग बतावेंगे क्या एक और क्या नहीं हो। इसलिए मैं समझता हूँ इसमें पॉलिटिकल स्किल की कमी है। और ये ये कुलदीप बिश्नोई, चौधरी भजन लाल बहुत बड़े आदमी थे, बहुत बड़े नेता थे, ये अपने किरदार की वजह से आज इनकी ये सिचुएशन हुई है। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ। मैं आपको एक बात बताऊं, मेरा तो अजीज है, चौधरी भजन लाल जी का बेटा है, मैं फिर भी इसका वेल विशर हूँ। आपने गलत सवाल कर दिया, वो टिकट लोकसभा की नहीं मांग रहा था, वो बॉम्बे में किसी फिल्म की के अंदर ये एक सेलिब्रिटी है। आपने देखा नहीं क्या कद काठ है इसका, है बड़ा चेहरा है इसका, ये तो किसी फिल्म में काम करने की टिकट मांग रहा होगा। वो तो अगर मेरे को संपर्क करे ना, मैं किसी न किसी अच्छे प्रोड्यूसर डायरेक्टर से बात करके किसी अच्छी फिल्म का इसको मैं वो दे सकता हूँ। ये नहीं, he is not a political man, वो है ही नहीं। उसको तो उसको तो इस बात की समझ ही नहीं। ये चीफ मिनिस्टर पता नहीं कब का बन गया होता।
अब जब वो गया तो वर्किंग कमेटी का मेंबर था कांग्रेस की सबसे सर्वोच्च पावरफुल कमेटी का, उसको लात मार के गया। यहाँ क्या निकाला बीजेपी में? आज इस तरह से अभद्र टिप्पणी जो मनोहर लाल खट्टर ने की है, कोई गैरतमंद, कोई भी बेटा इसको टॉलरेट कर सकता है? अब भी अगर खुल के सामने आ जाता कि नहीं मैं किसी भी सूरत में ये चीज बर्दाश्त करने को तैयार नहीं हूं, कहां तो एक तरफ मनोहर लाल जी खट्टर चौधरी भजन लाल जी की धर्मपत्नी के पांव छू के उनकी तारीफ तारीफों के पुल बांध रहे थे, और कौन सा ऐसा समा पलट गया कि उसके फौरन बाद चौधरी भजन लाल के खिलाफ कितनी अभद्र उन्होंने टिप्पणी की जो कि काबिल बर्दाश्त नहीं थी। ये फिर हाथ जोड़ के उनके साथ हो लिया, हम लड़ेंगे, हम जिताएंगे। He is not a political man, he is a celebrity. Ji.